नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब घर पर कुशल मंगल होंगे और मन लगाकर पढ़ रहे होंगे। चलिए आज का पाठ शुरू करते हैं। हमारा आज का पाठ है Shrutlekh. पाठ का अर्थ है लेसन। तुम्हारा हमारा आज का लेसन है Shrutlekh. वे शब्द जिन्हें सुनकर लिखा जाता है उन्हें कहते हैं Shrutlekh. जैसे आप इंग्लिश में डिक्टेशन वर्ड्स करते हो, वैसे ही हिंदी में Shrutlekh करेंगे आज हम। जैसे अध्यापक ने बोला, अध्यापक मीन्स टीचर ने बोला घर, तो आपने लिखना है घर, घ र घर। अचकन, अ च क न, अचकन। तो ऐसे जैसे आपका अध्यापक शब्द बोलेगा, आपने उन शब्दों को ध्यान से सुनना है और फिर लिखना है। इसे कहते हैं Shrutlekh. चलिए बच्चों, मैं देखना चाहती हूँ कि आप सभी को स्वर और व्यंजन आते हैं कि नहीं, इसलिए एक गेम खेलते हैं, varanmala puri karo। वर्णमाला में आज मैं कुछ शब्द, कुछ अक्षर लिखना भूल गई हूँ, तो आज आप मुझे वो अक्षर बताओगे और अब हम मिलकर वर्णमाला पूरी करेंगे। जैसे क, क लिखा है, क के बाद क्या आता है? आप मुझे बताओ क्या आता है? जी, ख, ख खरगोश, है ना। ख के बाद ग, ग तो मैंने लिख दिया। अब ग के बाद क्या आता है वो तो मैं लिखना भूल गई, आप मुझे बताओ क्या आएगा? हाँ, घ घर, अड़ खाली। उसके बाद क्या आएगा यहाँ पर? च, च चम्मच, छ, छ के बाद क्या आएगा? फिर मैंने लिखना भूल गई। ज, ज जग। आगे क्या आएगा? उसके बाद क्या आएगा? झ झंडा, अण खाली। ट टमाटर, ठ ठठेरा। जी हाँ, इसके आगे क्या आएगा? ड, ड डमरू, ढ ढक्कन, अब अण खाली। तो इस तरह से अगर आपको वर्ण, स्वर और व्यंजन अच्छी तरह से याद हैं तो आप ये वर्णमाला पूरी कर सकते हो। धन्यवाद।